और दोस्तों, मैं हूं के के सर, हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel K K sir Hindi book tubing में। तो दोस्तों, मैंने इंट्रोडक्शन कुछ इंट्रोडक्शन वीडियो बनाया था आप लोगों तक तो पहुंचाने के लिए, ताकि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करें, ताकि हमारा जो वीडियो है, हमारा जो वीडियो है लोगों तक पहुँचे, लोग सीखें, जानें यहाँ से। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कुछ ऑनलाइन के ज़रिए, यूट्यूब के ज़रिए सिखाने का। जो पढ़े लिखे हैं वो तो ठीक ठाक है, पर जो पढ़े लिखे नहीं हैं उनको तक पहुँचाइए सर। तो हम कोशिश, मेरा कोशिश है, मैं सोच रहा हूँ कि ऑनलाइन यूट्यूब के माध्यम से हर घरों में जिनके पास मोबाइल है, मोबाइल के थ्रू थोड़ा सा स्टडी करें, थोड़ा सा पढ़ाई करें, थोड़ा सीखें, कुछ ज्ञान हो। जो जो बुज़ुर्ग लोग हैं, जो महिलाएं हैं घर में बैठी हुई हैं, जो चाहती हैं कि हम पढ़ें, कुछ करें, कुछ इंग्लिश वगैरह सीखें, तो मैं इस हिंदी बुक ट्यूबिंग के माध्यम से मैं सिखाना चाहता हूँ और आशा करता हूँ कि आप लोग भी सीखिए सर, कोशिश कीजिए। आप लोग मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, लोगों तक पहुँचाइए, शेयर करिए, ठीक है सर। तो पार्ट- 1 में मैं सिखाने की कोशिश किया था कि पार्ट- 1 आप लोग जानते ही हैं, जो पढ़े लिखे हैं तो जानते ही हैं, जो पढ़े लिखे नहीं हैं उनके तक पहुंचाने की कोशिश करिए आप, ठीक है सर। तो चलिए मैं शुरुआत करता हूँ। पार्ट- 1 में मैं सिखाने की कोशिश कर रहा था कि पार्ट- 1 में विषय जो है वर्णमाला, ये सब्जेक्ट जो इंग्लिश में आकर के सब्जेक्ट बोलते हैं अल्फ़ाबेट। तो आ, हिंदी का आधार ये जो क ख ग घ है, यहाँ से स्टार्टिंग होता है। आप लोग जानते हैं बच्चों को स्कूल में देते हैं, तो बच्चों को स्कूल में यही सब चीज़ पढ़ाया जाता है, हिंदी मीडियम में और इंग्लिश मीडियम में ये सब पढ़ाया जाता है स्टार्टिंग बेस में अल्फ़ाबेट। तो मैं आ, ये जो सुविधा है मैं यूट्यूब वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक देना चाह रहा हूँ। तो सर प्लीज़ आप लोग लीजिए इसके, तो हमारे एजुकेशन को बढ़ाइए। स्कूल में नहीं जाते हैं फिर भी या यूट्यूब वीडियो देखते हैं, तो जो अनसन अनाप शनाप जो वीडियो देखते हैं, आप सीखने के लिए वीडियो देखिए ना सर, सीखने के लिए कुछ करिए ना मैडम। तो हम ये वीडियो आप ही के लिए बना रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं ताकि आप लोग तक पहुँचे। तो ठीक है दोस्तों, मैं थोड़ा सा सिखाने का कोशिश करता हूँ। आप लोग जानते ही हैं, आप लोग जो जानते हैं, जो नहीं आप लोग के आ, आस पास पड़ोस के लोग जो पढ़े लिखे नहीं, उनको तक थोड़ा सा जाइए, थोड़ा सा गाइड करिए, थोड़ा सा दो आधे घंटा, दस मिनट, पंद्रह मिनट ले करके उनको सिखाइए, कोशिश करिए सर। क्योंकि मैं अक्सर हमेशा मैं बैंक में जाता हूँ, गांव के बैंक में गया हूँ, तो अक्सर मैं देखा हूँ, मैं जब एप्लीकेशन लिख रहा हूँ या फॉर्म भर रहा हूँ, तो वहाँ पे कई लेडीज़ें आई हैं, कई औरतें आई हैं कि सर बाबू मेरा ये फॉर्म भर दो, बाबू वो मेरा फॉर्म भर दो, पैस जो चेक बुक है, लूज चेक चेक बुक तो भरना होता है, फॉर्म स्लिप भरना होता है, तो बहुत सारे लोग आते हैं, तो उनको सब मैम और सर मैम उनको सिखाइए, थोड़ा कोशिश करिए ताकि लोग किसी से रिक्वेस्ट नहीं करना पड़े। ठीक है दोस्तों, मैं स्टार्टिंग में ये शुरुआत कर रहा हूँ। तो पार्ट- 1 में मैं मेरा जो सब्जेक्ट रहेगा विषय वर्णमाला, और ये जो लिखा हुआ आपके सामने जो आ रहा है वो मैं आपको दे दे रहा हूँ। ठीक है सर, तो अभी फ़िलहाल मैं कॉपी में सामने दिखता है इसलिए मैं कॉपी में दिखा दे रहा हूँ, फिर बोर्ड पे हम आएंगे बाद में। तो पहले ये आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि ध्यान से मेरा बात को सुनिएगा, ठीक है। तो देखिए, पहले जो यहाँ पे कैपिटल लेटर इंग्लिश में बोलते हैं, ये जो विषय है इसको यहाँ पे विषय बोलते हैं, ये इसका इंग्लिश में सब्जेक्ट हुआ अल्फ़ाबेट। तो अल्फ़ाबेट में जो सबसे बेस होता है, आधार होता है इंग्लिश का, शुरुआत करना होता है। तो मैं मिक्सिंग पढ़ाऊँगा, ज़्यादातर मेरा तो हिंदी बुक ट्यूबिंग है तो हिंदी में ही ज़्यादातर जानकारी देंगे, बट इसके साथ जानकारी जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं जो हिंदी नहीं जानते हैं, तो इसके ज़रिए आप हिंदी को कैच करिए, जो लेटर है अल्फ़ाबेट के ज़रिए आप हिंदी को कैच करिए, हिंदी सीख सकते हैं यहाँ से। हिंदी का टीचर रखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा फिर हमारे जब चैनल को फॉलो करेंगे तो। तो इसी तरह से जो फॉरेन कंट्री के लोग हैं, इंग्लिश अंग्रेज लोग हैं, जो इंग्लिश मैन हैं, जो चाहते हैं कि हिंदी सीखें, तो उनके लिए भी बेहतर है। तो सर मेरा प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। ठीक है, तो मैं ऑनलाइन के ज़रिए मैं एजुकेशन दे रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं शुरुआत करता हूँ। तो ये आप तो जानते हैं, जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे लोग हैं, बड़े लोग हैं, सब जानते हैं। ये भी, ये जो कैपिटल लेटर हो गया A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T. इसके बाद मैंने स्मॉल ही सामने सामने दे दिया है ताकि आपको समझ में आए क्लियर। ये स्मॉल लेटर में जो छोटा वाला है A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T. इसके बाद कैपिटल लेटर आता है ये, वो जो बचा हुआ है यहाँ से, ये जो टी है उसके बाद ही आपको यहाँ से आएगा U, U V W X Y Z. और जो यहाँ पे एंड हुआ था टी, टी के बाद फिर यहाँ से U, U V W X Y Z. तो दोस्तों और मैडम और आ, मैं जो आप लोगों को मैसेज देना चाह रहा हूँ यूट्यूब वीडियो के माध्यम से, तो जो मैंने जैसे रिपीट किया है, जो पढ़े लिखे नहीं उनके लिए काफ़ी ईजी हो जाएगा हमारे वीडियो जब फॉलो करेंगे तो। ठीक है दोस्तों, तो ये मैं जो ऐसे पढ़ के मैंने सुनाया है, तो इस ये बेस हो गया, आपका आधार हो गया, स्टार्टिंग में यही सीखना पड़ता है, तो सब बच्चे लोग यही सीखते हैं। तो आशा करते हैं कि आप लोग ज़रूर सीखें इसको। और इसके बाद जो हिंदी में है, मेरा तो खासकर हिंदी के लिए चैनल बनाया हूँ, लेकिन इसके साथ साथ इंग्लिश में भी जानकारी देंगे। आ, तो इसको पढ़ने का जो तरीका है मैं सिखा दे रहा हूँ। ये जो सबसे स्टार्टिंग में है, इसको देखिए, इसको बोलते हैं क, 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 ख, ग, घ, अंग। ये ज़्यादातर तो यूज नहीं होता, ये सब, ये जो वर्ड हो गया, ये जो शब्द हो गया, ये अक्षर इसको बोलते हैं, अक्षर। हिंदी में अक्षर होता है और इंग्लिश में लेटर। तो ये अक्षर ज़्यादातर यूज नहीं होता है, तो लेकिन ज़्यादातर यूज होता है तो ये क, ख, ग, घ, ये चार वर्ड होता है, ये चार जो लेटर होता है ये यूज होता है। तो मैं इसके साथ, ये तो हिंदी आप समझ गए, इसके साथ मैं थोड़ा सा इंग्लिश कर दूं ताकि आपको इजी समझ में आए और इंग्लिश मीडियम वाले खासकर समझ पाए। तो ये के से क होता है, के, के से क, और ये के एच ख, के से ख, और ये हो गया आपका जी, ये कैपिटल जी हो गया, जी से ग, और ये कैपिटल जी लिखते हैं, फिर स्मॉल एच लिखते हैं, तो जी से घ, और ये हो गया आपका वाई एन जी से यंग। तो ये ज़्यादातर यूज नहीं होता है आपका, ज़्यादातर आपका फोर लेटर ही यूज होता है हिंदी और इंग्लिश में। ठीक है दोस्तों, तो ये जो इंग्लिश मैंने लिखा हूँ, तो जो पहले जो मैं पढ़ के आपको सुना दिया था ये वाला ए बी सी डी, तो इसी में से देख लीजिए आप, ये के हो गया, ये के मैंने उठा कर लिखा, के से क, इसी तरह से के एच का, तो के मैंने यहाँ लिखा, और इसके बाद एच, ये स्मॉल लेटर है तो आप स्मॉल में चले जाइए, एच, ये एच हो गया, तो के एच से ख। इसी तरह से जी, जी से ग होता है तो कैपिटल लेटर में आप चले जाइए, ये जी हो गया। ठीक है, तो इसके बाद आप जी एच है तो एच किस में है, ये वाला फिर हो गया। ठीक है दोस्तों, तो मैं ऐसे ही सिखाना चाह रहा हूँ। तो वाई हो गया, वाई आप चले जाइए, जैसे ये कैपिटल में वाई हो गया, इसके बाद एन हो गया तो स्मॉल में एन चले जाइए, ये हो गया। इस तरह से जी है तो आप जी चले जाइए। तो इसीलिए मैंने ये बेस आपको दिया। तो साथ साथ में हिंदी भी ले चलेंगे और इसके साथ इंग्लिश ले चलेंगे। तो इससे इजी क्या होगा कि इंग्लिश मीडियम के जो स्टूडेंट हैं, जो बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं जो पढ़ना चाहते हैं, उसके लिए टीचर रखते हैं। तो हमारे वीडियो को फॉलो करेंगे तो टीचर रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा पेरेंट्स को हम बोलेंगे कि सर और मैम थोड़ा सा रिक्वेस्ट आपसे है कि हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें और बच्चों को इस तरह से गाइड करने का कोशिश करें। बच्चे घर में भी पढ़ जाएंगे तो टीचर रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो एक्स्ट्रा जो फीस आपको पड़ती है, हज़ार पंद्रह सौ जाता है फ़ीस, वो फ़ीस तो आपको सेव होगा। किसी तरह से आपको नेक्स्ट किसी भी वर्क में, अदर वर्क में हज़ार पंद्रह सौ तो काम आएगा आपको। तो फॉलो ज़रूर करिए हमारे चैनल को। और यहाँ से स्टार्टिंग है, बेस है, मैं सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आप देख लीजिएगा। और हिंदी मीडियम के बच्चे हैं तो इसके ज़रिए इंग्लिश भी सीखिए, ये जो मैंने इंग्लिश लिख दिया है, और हिंदी तो जानते ही हैं। तो और जो इंग्लिश मैन है, जो फॉरेन कंट्री के लोग हैं, सर प्लीज़ ये सब देखिए और हमारे हिंदी सीखने का कोशिश करें, क्योंकि हमारे इंडिया में आते हैं तो सही से बोल नहीं पाते हैं, लिख नहीं पाते हैं, सिर्फ लिखते हैं तो इंग्लिश में ही, तो हमारे इंडियन ही समझ नहीं पाते हैं। बहुत सारे जो जो पढ़े लिखे हैं वही समझते हैं, जो पढ़े लिखे नहीं हैं तो समझते नहीं। तो कोशिश करते हैं, आशा करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कुछ सिखाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, ये पार्ट- 1 में मैं क ख सिखाया हूँ। इसके बाद ये कैपिटल लेटर तो नहीं रहेगा, ये मैं स्टार्टिंग में दिखा दिया हूँ आपको, आप इसको फॉलो करिएगा बार बार, ठीक है। मैंने जो बोल के पढ़ के रीड करके दिखाया हूँ, तो आ, फिर मैं इसके बाद फिर रिपीट कर दे रहा हूँ थोड़ा सा, देख लीजिएगा। इसको फिर से कैपिटल लेटर में, कैपिटल लेटर इसको बोलते हैं कैपिटल लेटर जो बड़ा में है, इसको बोलते हैं A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T. इसके बाद स्मॉल लेटर है, सामने सामने मैंने लिख दिया तो ताकि समझ में आए। स्मॉल लेटर में A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T. इसके बाद देख लीजिए आप, कैपिटल में वही है, यहाँ जो टी है इसके बाद मैंने यहाँ कर दिया है U V W X Y Z. इसी तरह से ये टी है मैंने यहाँ कर दिया है U V W X Y Z, ठीक है। तो मैंने रिपीट किया। और इसी तरह से ये वाला आप पढ़िएगा, के, के से क, के एच ख, जी से ग, जी एच घ, वाई एन जी से अंग। तो आप ये बार बार रिपीट करिएगा, घर पे प्रैक्टिस करिएगा, ज़रूर सीखेंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।